Good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुर्जर प्रतिहार, जो गुर्जर प्रतिहार वंश था उसका इतिहास में क्या योगदान रहा, इस सब के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज को लाइक और शेयर करें। और यदि कोई सुझाव आपको देने हों तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं गुर्जर प्रतिहारों का इतिहास में क्या योगदान था। गुर्जर प्रतिहार उत्तर भारत का प्रमुख राजवंश था। इस वंश की उत्पत्ति के बारे में अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग मत दिए हैं, जो इस प्रकार से हैं। गुर्जर प्रतिहारों की उत्पत्ति, तो प्रतिहार प्रसिद्ध गुर्जरों की एक शाखा थे। गुर्जर उन मध्य एशियाई कबीलों में से एक थे जो गुप्त साम्राज्य के पतन के बाद हूणों के साथ आए थे। राष्ट्रकूट रिकॉर्डों, रिकॉर्डों के अनुसार प्रतिहार गुर्जरों से संबंध थे। अबू जैद एवं अल मसूदी जैसे अरब लेखकों ने उत्तर के गुर्जरों से उनके संघर्ष का उल्लेख किया है। सबसे महत्वपूर्ण प्रमाण कन्नड़ के कवि पंपा का है, जिसने महिपाल को गुर्जर राज कहा है। यह नाम राष्ट्रकूट दरबार के प्रतिहार अर्थात उच्च अधिकारी पद धारण करने वाले राजा से, से उत्पन्न है, ठीक है। गुर्जर प्रतिहार राजवंश। नागभट प्रथम। प्रतिहार सर्वप्रथम आठवीं शताब्दी के मध्य में लोकप्रिय हुए, जब उनके शासक नागभट प्रथम ने अरबों के आक्रमण से पश्चिम भारत की रक्षा की तथा भड़ौच तक अपना प्रभुत्व स्थापित किया। उसने अपने उत्तराधिकारियों को मालवा तथा राजस्थान के कुछ हिस्सों समेत एक शक्तिशाली राज्य सौंपा। नागभट प्रथम के उत्तराधिकारी उसके भाई के पुत्र ककुष्ठ तथा देवराज थे तथा दोनों ही महत्वपूर्ण नहीं थे, ठीक है। इन्होंने ज्यादा कुछ इतिहास में नहीं किया। अगला शासक आता है वत्सराज। वत्सराज एक शक्तिशाली शासक था तथा उसने उत्तर भारत में एक साम्राज्य की स्थापना की। उसने प्रसिद्ध भांडी वंश को पराजित किया, जिनकी राजधानी संभवतः कन्नौज थी। उसने बंगाल के शासक धर्मपाल को भी पराजित किया तथा एक महान साम्राज्य की नींव डाली, लेकिन उसे राष्ट्रकूट शासक ध्रुव ने बुरी तरह पराजित किया। नागभट सेकंड। वत्सराज का उत्तराधिकारी उसका पुत्र नागभट द्वितीय था, जिसने अपने परिवार के खोई हुई प्रतिष्ठा को पुनः प्राप्त करने का प्रयास किया, लेकिन वह अपने पूर्वज की भांति दुर्भाग्यशाली सिद्ध हुआ और उसे राष्ट्रकूट शासक गोविंद तृतीय से पराजित होना पड़ा। नागभट द्वितीय ने दूसरी दिशाओं में अपनी तकदीर आजमाई। उसने कन्नौज पर आक्रमण कर धर्मपाल के नामजद शासक चक्रायुध को पदच्युत किया तथा कन्नौज को प्रतिहार राज्य की राजधानी बनाया।
अपने अधीनस्थ शासक की पराजय का बदला लेने के लिए धर्मपाल ने तैयारियाँ शुरू कर दी तथा संघर्ष अवश्यंभावी हो गया, अर्थात संघर्ष हुआ। प्रतिहार शासक ने धर्मपाल को पराजित कर मुंगेर तक अधिकार कर लिया। उसके पोते के ग्वालियर अभिलेख के अनुसार नागभट द्वितीय ने अनर्थ अर्थात उत्तरी काठियावाड़, मालवा या मध्य भारत, मत्स्य या पूर्वी राजपुताना, किरात, हिमालय का क्षेत्र, तुरुष्क, पश्चिमी भारत के अरब निवासी तथा कौशाम्बी क्षेत्र में वत्सों को पराजित किया। नागभट द्वितीय के अधीन प्रतिहार साम्राज्य की सीमा में राजपुताना के भाग, आधुनिक उत्तर प्रदेश का एक बड़ा भाग, मध्य भारत, उत्तरी काठियावाड़ तथा आसपास के क्षेत्र थे। नागभट द्वितीय का उत्तराधिकारी उसका पुत्र रामभद्र था, जिसके तीन वर्षों के छोटे शासन काल में पाल शासक देवपाल के आक्रामक नीतियों के कारण प्रतिहारों की शक्ति पर ग्रहण लग गया। मिहिर भोज। रामभद्र के पुत्र मिहिर भोज के राज्यारोहण के साथ ही प्रतिहारों की शक्ति ददीप्यमान हो गई। उसने अपने वंश का वर्चस्व बुंदेलखंड में पुनः स्थापित किया तथा जोधपुर के प्रतिहारों का दमन किया। भोज के दौलतपुर ताम्रपत्र अभिलेख से पता चलता है कि प्रतिहार शासक मध्य तथा पूर्वी राजपुताना में अपना वर्चस्व स्थापित करने में सफल रहा था। उत्तर में उसका वर्चस्व हिमालय की पहाड़ियों तक स्थापित हो चुका था, जैसा कि गोरखपुर ज़िले में एक कलचुरी राजा को दिए गए एक भूमि अनुदान से पता चलता है। लेकिन भोज का साम्राज्यवादी लक्ष्य सभी जगह सफल नहीं रहा। वह पाल शासक देवपाल से पराजित हुआ। पूर्व की इस पराजय से निराश न होते हुए उसने अपना ध्यान दक्षिण की ओर केंद्रित किया एवं दक्षिण राजपुताना एवं उज्जैन के आसपास के क्षेत्रों समेत नर्मदा तक अधिकार कर लिया। अब उसका सामना राष्ट्रकूटों से हुआ, जिसके शासक ध्रुव द्वितीय ने उसके विजय अभियानों पर रोक लगाई। शक्तिशाली पाल शासक देवपाल की मृत्यु के बाद राजनीतिक परिदृश्य में परिवर्तन हुआ तथा राष्ट्रकूटों ने बंगाल पर आक्रमण किया। भोज ने कमज़ोर नारायण पाल को पराजित कर उसके पश्चिमी क्षेत्रों के बड़े भाग पर अधिकार कर लिया। इस विजय से प्रेरित होकर भोज ने राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय पर भी आक्रमण कर दिया और कृष्ण तृतीय को नर्मदा के किनारे पराजित कर मालवा पर अधिकार कर लिया।
इस प्रकार भोज का विशाल साम्राज्य उत्तर पश्चिम सतजल, उत्तर में हिमालय की पहाड़ियों, पूर्व में बंगाल, दक्षिण तथा दक्षिण पूर्व में बुंदेलखंड तथा वत्स के क्षेत्र, दक्षिण पश्चिम में नर्मदा तथा सौराष्ट्र एवं पश्चिम में राजपुताना के हिस्सों तक फैल, फैला हुआ था। भोज का शासनकाल काफी लंबा छियालीस वर्षों तक का था। अरब यात्री सुलेमान ने उसकी उपलब्धियों का उल्लेख किया है। ठीक है, अगला शासक आता है महेंद्रपाल प्रथम। भोज का उत्तराधिकारी उसका पुत्र महेंद्रपाल प्रथम था। उसके सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि मगध तथा उत्तरी बंगाल की विजय थी। महेंद्रपाल प्रथम विद्वानों का उदार संरक्षक था। उसके दरबार का सबसे प्रतिभाशाली व्यक्ति राजशेखर था, जिसकी रचनाएं हैं कपूर मंजरी, बाल रामायण, बाल भारत, काव्य मीमांसा। अगला शासक आता है महिपाल। महेंद्रपाल की मृत्यु के बाद गद्दी पर अधिकार के लिए संघर्ष छिड़ गया। पहले उसके पुत्र भोज द्वितीय ने राजगद्दी पर अधिकार कर लिया। एक बार फिर इंद्र तृतीय के अधीन राष्ट्रकूटों ने प्रतिहारों पर प्रहार किया तथा कन्नौज नगर को नष्ट कर दिया। लेकिन इंद्र तृतीय के दक्कन वापस लौट जाने के बाद महिपाल को अपनी स्थिति सुधारने का मौका मिला। अरब यात्री अल मसूदी, जो 915 से 16 ईस्वी में भारत आया था, ने कन्नौज के राजा की शक्ति तथा उसके संसाधनों का उल्लेख किया है, जिसका राज्य पश्चिम में सिंध तक तथा दक्षिण में राष्ट्रकूट सीमा तक था। अरब यात्री ने राष्ट्रकूटों तथा प्रतिहारों के संघर्ष की पुष्टि की है तथा प्रतिहारों की महत्वपूर्ण सेना का उल्लेख किया है। अब आते हैं परवर्ती शासक। महिपाल का पुत्र तथा उत्तराधिकारी महेंद्रपाल द्वितीय था, जिसके काल में साम्राज्य अविच्छिन्न बना रहा। चंदेलों के स्वतंत्र हो जाने के बाद देवपाल के शासन काल में साम्राज्य टूटना आरंभ हो गया था। देवपाल के शासनकाल में प्रारंभ विघटन की प्रक्रिया विजयपाल के शासनकाल में बढ़ गई। दसवीं शताब्दी में जब विजयपाल का उत्तराधिकारी राज्यपाल शासक बना, तब तक प्रतिहार साम्राज्य की शक्ति समाप्त हो चुकी थी। सन 1036 ईस्वी के एक अभिलेख में उल्लेखित यशपाल संभवतः इस वंश का अंतिम शासक था। ठीक है, तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने गुर्जर प्रतिहारों के बारे में जानकारी प्राप्त की, गुर्जर प्रतिहारों के राजवंश के बारे में जानकारी प्राप्त की, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।